बल्वुट की मशूर अभिनीत्री काजूल हमेशा ही अपने शांदार आक्टिंग अपनी खुपसुरती और अपने क्यूट अंदास के जरिये फैंस का दिल जीतती हुई नजराती है आज भले ही काजूल 46 साल की हो चुकी है लेकिन आज भी काजूल की खुपसुरती का बोल वाला है वैल बताना चाहेंगे आप सभी को की काजूल जहां एक और अपनी खुपसुरती के जरिये फैंस की दिलों पर राज कर रही है तो वहीं आपको जानकर हैरानी होगी कि काजोल को बहुत ही लंबे समय के पाद एहसास हुआ कि वह बहुत ही खुपसूरत है जिहां दोस्तों काजोल ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि उन्हें पहली बार अपनी खुपसूरती का एहसास कब हुआ था काजोल से पूछा गया था जब उनकी खुपसूरती की राज के बारे में उस दोरान काजोल ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि मुझे पहली बार इस बात का एहसास तब हुआ जब मेरी बेटी का जन हुए करीब 6 महीने बीट गए थे खुद को आईनी में देखकर मैं हैरान रह गई थी काजोल ने बताया था कि मैंने 15 से 16 साल की उम्र में फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था इस दोरान कभी भी इस बात का एहसास नहीं हुआ था कि मैं कैसी दिखती हूँ मैं काफी कूल टैप की लड़की थी और एक दम बिंदास रहकर जीना पसंद करती थी कहूं तो मैं काफी बेपरवा थी लेकिन काजोल ने बताया कि 19 से 20 साल की उम्र में जब मुझे कॉम्प्लिमेंट मिलना शुरू हो गए थी कि काजोल यूर सो ब्यूटिफुल यूर सो प्रिटी तब मैं इस तरह की बातों को इग्नॉर कर दिया करती थी लेकिन काजोल ने बताया कि मेरा मानना था कि मैं खुपसूरत नहीं बलकी Cool हूं उस वक्त मेरी नजर में खुपसूरत होना मतलब डम होना था हाँ वाकई ऐसा सोचती थी लेकिन काजोल ने बताया अपने इंट्रिव्यू में कि जब उनकी बेटी नियासा का जन्म हुआ था और नियासा के जन्म के बाद एक मा होने के नाते जिम्मेदारियां काफी बढ़ गई थी और मैंने खोद की फिटनस और हैल्थ पर ध्यान देना शुरूर कर दिया था और उस दोरान एक दिन जब मैंने आईना देखा तब मुझे एहसास हुआ कि मैं खूबसूरत हूँ जिहां काजोल ने बताया कि जब मैं आईना देख रही थी तो मेरे दिमाग में अच्छानक से ये विचार आया वाओ आइम सो ब्यूटिफूल आइम सो इस्टनिक यकीन मान ये कि वो मेरी जिंदगी का पहला दिन था कि जब मुझे अपनी खूबसूरत होने का एहसास हुआ था खास बात ये है कि उसके बाद मैंने नोटिस किया कि सुंदरता को लेकर मुझे पहले से ही कहीं अधिक कॉंप्लिमेंट्स मिलने लगे हैं वाल इस तरह से काजोल ने ब काजोल ने अपनी सुंदरता को लेकर ये भी खुलासा किया कि वह पहले अपनी डाइट और वरकाउट के साथ साथ अपनी फिटनस को लेकर बहुत कॉंसियंस नहीं थी लेकिन बेटी के जन्म के बाद इन सभी पर ठीक से ध्यान देना शुरू कर दिया था इसलिए मैं सभी महिलाओं को यही सला देना चाहूंगी कि आप पूरे घर और परिवार को ध्यान में रखती हैं लेकिन थोड़ा समय खुद के लिए भी निकालें अपनी सुंदरता को निकारने के लिए अपनी डाइट पर ध्यान दीजिए और एक्सरसाइज जरूर करें और इस तरह से अपनी खुब सुरुती को बरकरार रखती हैं हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक लिए आप देखते रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूस